Hey everyone, it's me Anjali Verma and welcome or welcome back to my channel. So in today's video we are going to discuss about जो हमारे पास ये लास्ट का एक दिन है या फिर दो दिन कह सकते हैं because तुम्हारा एग्जाम थर्टीएथ को है तो जितना भी हमारे पास टाइम बचा है उसमें हम किस तरह से Bio के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हमें फॉलो करनी है। सो, सबसे पहले ये सारे चैप्टर्स हैं, तुम लोग को ऑलरेडी पता है, जितने चैप्टर्स हैं ना सारे ही तुम्हें कंप्लीट करने हैं। मान लो बायोटेक्नोलॉजी मुझे डिफिकल्ट लगता है एंड ये चैप्टर मुझे लग रहा है कि मैंने भले ही पहले थोड़ा बहुत पढ़ा है बट स्टिल मुझे इसमें उतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है। सो, इसके लिए ना तुम लोग लेंदी वीडियोस डेफिनेटली देख सकते हो, but otherwise I would suggest कि जो भी बहुत ही कम टाइम में वन शॉट वीडियोस बना रखी हैं किसी ने वो देखो, क्या चैनल्स हैं, क्या क्या फॉलो करने हैं अभी सब बताऊंगी। जिसमें कम लेंथ की वीडियोस हैं वो भी बताऊंगी, जिसमें ज़्यादा लेंथ की हैं डिटेल वीडियोस वो भी बताऊंगी, ठीक है। तो सबसे पहले जो भी पर्टिकुलर चैप्टर तुम्हें लग रहा है कि it's very difficult या फिर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि तुमने उस पर्टिकुलर चैप्टर में अपनी कम प्रिपरेशन कर रखी है, you have to focus on that particular chapter and you have to make sure कि जितने भी चैप्टर्स हैं सारे के सारे कंप्लीट हों, ठीक है। Then देखो वन शॉट वीडियोस देखो, क्या क्या चैनल्स हैं अभी बताती हूँ। अब वन शॉट्स के लिए मुझे क्या क्या करना है कि जो भी चैप्टर्स मेरे बचे हुए हैं ना सिर्फ उनके वन शॉट्स देखने हैं, ऐसा नहीं है कि सारे चैप्टर्स के मैं देख रही हूँ। मान लो जैसे ये चैप्टर्स हैं तो इसमें बायोटेक्नोलॉजी वाला और माइक्रोब्स वाला मेरा बचा हुआ है, तो मैं क्या करूँगी सिर्फ इनके वन शॉट्स देखूंगी, सारे के वापस से देखने नहीं बैठना है। बाकी चैप्टर्स जो तुमने ऑलरेडी कर लिए हैं उनके लिए तुम्हें सिर्फ और सिर्फ रिविजन करना है, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूंगी, जो भी चैप्टर्स बचे हैं उनके वन शॉट देख लूंगी because it is very very important that you complete your syllabus first, ठीक है। तो सिलेबस कंप्लीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो तुम्हें लग रहा है कि यार तीन चैप्टर्स मेरे बचे हैं और ये तीनों आज के दिन कवर अप नहीं हो पाएंगे, तो मैं क्या करूंगी सिर्फ उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करूंगी, बट चैप्टर कोई भी नहीं छोड़ना है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कैसे पता चलेंगे क्या है, वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, डायरेक्टली जाके तुम लोग खुद देख सकते हो कि क्या क्या हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं Biology में, ठीक है। पीवाईक्यूज ऑलरेडी मैंने टेलीग्राम पे डाल दिए हैं, जाके प्रैक्टिस करो because PYQs and the sample papers they are very very important, तो दोनों ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। Telegram name Study Warehouse, तो तुम लोग ज्वाइन कर सकते हो। बाकी फिजिकल एजुकेशन या बाकी जो भी होते हैं तुम लोग के पेपर्स मैं पीडीएफ्स वगैरह जो भी मेरे पास होती है मैं डाल देती हूँ, ठीक है। क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अब फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री की तरह Biology में ऐसा तो है नहीं कि बहुत ज़्यादा हाई लेवल क्वेश्चंस आ जाएंगे। Bio में रिपीटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं and it is more about memorising, किस तरह से तुम उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को पकड़ते हो एंड then उससे क्वेश्चंस तुम लोग प्रैक्टिस करते हो। सो इसीलिए क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, रीडिंग लगाओ and reading is very very important in Biology because तुम्हारा थ्योरेटिकल पोर्शन है, ऐसा तो है नहीं कि न्यूमेरिकल्स आ जाएंगे या कुछ भी। सो थ्योरेटिकल पोर्शन इसमें ज़्यादा है, इसीलिए रीडिंग डेफिनेटली करना। एनसीईआरटी रीडिंग के लिए टाइम है तो करो, but otherwise I would not suggest that अभी, because अगर तुम्हारा ज्यादा सिलेबस नहीं हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ वन शॉट और क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग ही करना, ठीक है। Then channels देखो, ये मैंने ऑलरेडी तुम लोग को रिकमेंड करे थे, but many of you had commented कि गरिमा गोयल मैम की वीडियोस जो हैं they are specifically oriented with NEET, तो और जो एनसीईआरटी वाला के हैं वो थ्री फोर आवर्स के हैं यार, तो इतना ज़्यादा टाइम तुम लोग के पास नहीं है। तो इशिता खुराना, उनके अगर तुम लोग वन शॉट्स देखोगे तो एक घंटे में पूरा चैप्टर कंप्लीटेड है। केवी एजुकेशन इनके भी वन आवर या फिर उससे भी कम में कंप्लीट चैप्टर हो जा रहा है, ठीक है। तो इनके वन शॉट्स देख सकते हो अगर तुम्हारे पास लिमिटेड टाइम है, अगर तुम्हें एक पर्टिकुलर चैप्टर डिटेल्ड वीडियो देखनी है उसकी। सो इन दैट केस अपनी कक्षा के भी बहुत लेंदी वीडियोस हैं और डिटेल्ड हैं एनसीईआरटी वाला के भी, और बाकी जितने भी मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखे हैं। सो, इसके अलावा अगर और भी कोई चैनल तुम लोग को लग रहा है कि अभी बहुत ही शॉर्ट वे में बहुत ही अच्छा एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, सो कमेंट करके बता सकते हो। बाकी तुम लोग के जितने भी कमेंट्स थे मैंने यहाँ पे सारे डाल दिए हैं, जो भी तुम लोग के सजेशंस थे। इसके अलावा भी अगर कोई चैनल है तो तुम लोग कमेंट कर सकते हो। So that's all for today's video, all the very best for your biology exam. कोई भी ऐसी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है बिकॉज थ्योरेटिकल पोर्शन है। अगर तुम लोगों ने बायोलॉजी ले रखी है तो तुम लोग के लिए उतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। So just be focused and अच्छे से पढ़ो। So that's all for today's video and I'll see you guys in the next video. Till then, take care.